थ्योरी तो छोटी छोटी है इसकी। चलो जी, तो ड्यूरिंग द केमिकल रिएक्शन आपको पता ही है हीट एंडो एक्सो दोनों टाइप की हो सकती है, एंडोथर्मिक, एक्सोथर्मिक। कल इनको लिखने के तरीके आपको बता दिए थे। चलो इसके आगे थोड़ा सा बात करते हैं factor affecting the enthalpy of reaction. Enthalpy of reaction को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट कर सकते हैं, ध्यान से सुनना और समझना भाई, डाउट आए तो डिस्कस करना। सिंपली फिंगर टिप्स पे डाल दूँगा आपके मैं। सी नंबर वन, सबसे पहले आप लिखोगे physical state. Okay, physical state. अब सोचो ना, अगर हाइड्रोजन गैस रिएक्ट कर रहा है ऑक्सीजन गैस के साथ और सामने आपके पास बन रहा है वाटर गैस और यहाँ H2 गैस रिएक्ट करे हाफ O2 gas के साथ और यहाँ H2O liquid बन जाए, तो इस बात को तो आप भी समझते हो कि अगर फिजिकल स्टेट बदल गई, अगर फिजिकल स्टेट बदल गई प्रोडक्ट की, क्लियर ना, फिजिकल स्टेट तो किसी की भी बदल जाए, तो डेल्टा एच इसका क्या होएगा, अफेक्ट होएगा ही होएगा। तो आपको सिर्फ हेडिंग पे ध्यान देना है कि factor affecting the enthalpy of reaction में अगर मैं फिजिकल स्टेट बदल देता हूं, दूसरी बार बोल रहा हूं, factor affecting the enthalpy of reaction में अगर मैं फिजिकल स्टेट बदल देता हूं तो delta H of the reaction क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। एक बात तो ये होगी, इससे मिलता जुलता दूसरा लिखूं मैं फैक्टर यहां पे, एलोट्रोपिक ट्रांसफॉर्मेशन, एलोट्रोपिक फॉर्म लिख दो अगर कोई ज्यादा इसमें डिफिकल्ट वर्ड लग रहा है। एलोट्रोपिक फॉर्म, एलोट्रोपिक फॉर्म में चेक करो भाई, अगर कार्बन का ग्रेफाइट, कार्बन का डायमंड, इसको मैं जी से ग्रेफाइट लिख देता हूं, कार्बन का ग्रेफाइट या कार्बन का डायमंड, ठीक है, अगर ये दोनों अलग-अलग रिएक्ट करें, मतलब डायमंड को अगर आप कंबशन में लेकर जाओ, डायमंड को और ग्रेफाइट को अलग-अलग, तो बनेगा तो दोनों से CO2 गैस ही, बनेगा तो दोनों से CO2 गैस ही, बनेगा तो दोनों से CO2 गैस ही, लेकिन इन दोनों की जो डेल्टा एच है, मान लो ये वन है, ये टू है, तो किसी भी हालत में ये दोनों वैल्यूज बराबर होने वाली नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि डायमंड के बर्न होने में और ग्रेफाइट के बर्न होने में डिफरेंट वैल्यूज ऑफ एनर्जी क्या होने वाली है। अब ये पता है कंबशन है तो एक्सोथर्मिक इवोल्व होने वाली ये टर्म आप बोल सकते हो। एक बार वापस ध्यान दो, मेरी हेडिंग चल रही है factor affecting the enthalpy of reaction. Paper में सीधा क्वेश्चन हिट करता है, out of the four which factor doesn't affect और अफेक्ट, दोनों में से कोई ये क्वेश्चन आ जाएगा। Clear, the enthalpy of reaction, तो फिजिकल स्टेट उसी से मिलता जुलता कौन हो गया, एलोट्रोपिक ट्रांसफॉर्मेशन। ठीक है जी, तीसरी टर्म में लिखने जा रहा हूं, ध्यान से सुन लेना, क्वांटिटीज।
कल आपने देखा ही था वैसे तो ना, कल आपने देखा ही था, मैंने बेंजीन का 7.8 ग्राम बर्न करवाया, उसकी जगह मैं 78 ग्राम बर्न करवा दूँ। क्लियर? क्वांटिटीज को आप मोल्स भी लिख सकते हो। तो अगर मैंने 0.1 ग्राम बर्न करवाया तो उस अकॉर्डेंस में हीट निकलेगी। तो इस पे तो सीधा सीधा मैं बात कर सकता हूँ कि delta H directly proportional to the moles, जितने ज्यादा मोल्स बर्न करेंगे उतनी ज्यादा हीट क्या होएगी, इवोल्व होएगी या फिर एब्जॉर्ब होएगी, जैसा अभी आ, क्योंकि डेल्टा एच के बारे में तो कंफर्म नहीं है ना, एक्सो एंडो है, लेकिन जैसी भी है उसी रेशो में क्या कर जानी है, वो बढ़ जानी है। इसी से मिलती जुलती टर्म पता है क्या बता रहा हूं आपको, कॉन्सेंट्रेशन। इसी से मिलती जुलती टर्म बता रहा हूं कॉन्सेंट्रेशन, जिसे याद करना आसान हो जाए। स्टार्ट के दो फ़िज़िकल स्टेट एलोट्रोप, दूसरे अगले क्वांटिटी एंड कॉन्सेंट्रेशन, इसको भी बड़ा सिंपल है। अब याद करो ना, मैं आपको बताऊँगा हीट ऑफ़ न्यूट्रलाइजेशन, क्योंकि तीन मैं स्टार्ट में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कवर करूँगा, type of the type of the enthalpy of reaction और हीट ऑफ़ रिएक्शन। पहला हीट ऑफ़ कंबशन होएगा, दूसरा हीट ऑफ़ फॉर्मेशन होएगा, तीसरा हीट ऑफ़ न्यूट्रलाइजेशन, फिर बच जाएगा छोटी मोटी छोटी मोटी बातें वो करते रहेंगे। तो कॉन्सेंट्रेशन में बच्चे अगर मैं NaOH लेके चल रहा हूं, साथ में मैं HCl लेके चल रहा हूं, इन दोनों की रिएक्शन से NaCl water बना, आप एक्सपर्ट हो इस मामले में, न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस है। अगर इन दोनों का वन एन वन एन neutralise करवा दूँ तो हीट उसके अकॉर्डेंस में, अगर half n half n neutralise करवा दूँ हीट उसके अकॉर्डेंस में, तो यहाँ डेल्टा एच वन, यहाँ का डेल्टा एच टू, ये दोनों किसी भी हालत में बराबर होने वाले नहीं है। तो कॉन्सेंट्रेशन बदलने से, क्वांटिटीज बदलने से हीट ऑफ़ रिएक्शन क्या हो रही है, एंथैल्पी ऑफ़ रिएक्शन क्या हो रही है, चेंज होती जा रही है। तो पहला फ़िज़िकल, दूसरा एलोट्रोपिक, तीसरा क्वांटिटी, चौथा कॉन्सेंट्रेशन। इस बात को अगर आप समझ गए हो तो अगला मैं लेने वाला हूँ टेम्परेचर प्रेशर, ठीक है जी, और अगला मैं लेने वाला हूँ इससे अगला प्रेशर एंड वॉल्यूम, जिसको देखकर तुम इमीडिएटली बात समझ जाओगे। अगर मैं टेम्परेचर प्रेशर की बात करूँ, जनरली स्टैंडर्ड कंडीशन आपके पास क्या है, 298 केल्विन, क्लियर, एंड 1 बार। अगर मैं 298 केल्विन ना लूँ, थोड़ा सा ध्यान से सुनना मेरी बात को, अगर मैं 298 ना लेकर, क्लियर, किसी भी कंडीशन में स्टैंडर्ड कंडीशन ना लेकर, जिसमें कंबशन की रिएक्शन ही लिखता हूँ, मीथेन का गैस फॉर्म 2O2 gas form से रिएक्शन करके CO2 का फॉर्मेशन कर रहा है गैस फॉर्म, और यहाँ वाटर बन रहा है लिक्विड। ये स्टैंडर्ड स्टेट है, स्टैंडर्ड स्टेट है, क्लियर। लेकिन अगर मैं ये सब कुछ कंबशन की कंडीशंस पे ले जाऊँ तो आपको पता है H2O वहाँ लिक्विड की जगह क्या बन जाएगा, गैस। ये मेरे पास क्या हो गया है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड। तो सोचो ना कि अगर मेरे पास 100 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया तो पता है आपको कि इस जगह का डेल्टा एनजी और इस जगह का डेल्टा एनजी डिफरेंट हो गया। इस जगह का डेल्टा एनजी, मैं अकेले ही क्लास में लग रहा हूँ आज तो मेरे को यार, वेरी गुड और कोई? एक दो बच्चे लग रहे हैं, बाकी सो रखे हैं रजाई में मुँह डाल के। Very good very good very good thank you thank you thank you अच्छी बात है। चलो। मुझे तो शक होने लग जाता है, अगर दो चार पाँच मिनट हरकत नहीं हो ना तो बच्चे गए हाइबरनेशन में। <laughs> चलो जी। प्रेशर एंड वॉल्यूम बच्चे सुनना, अगर कांस्टेंट कंडीशन ऑफ़ प्रेशर हो तो आप बच्चे मेरे को बता सकते हो। कांस्टेंट कंडीशन ऑफ़ वॉल्यूम हो तो आप बच्चे मेरे को बता सकते हो। क्यूपी क्या होता है क्यूवी क्या होता है बच्चे बताना। ठीक है ना? हाँ ई या यू ठीक है, एक ही बात है। कुल मिलाकर इन छह के छह को देखो, मैंने कनेक्ट करने की कोशिश की है, तुम्हें याद जल्दी हो जाएँगे। Physical state allotrope quantity concentration temperature pressure pressure volume तो ये सारे एक साथ ना मतलब वन बाय वन मैंने ऐसे कनेक्ट किए हैं, दोनों एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, जैसे physical state allotrope quantity concentration temperature pressure मैंने बताया ना, ये स्टैंडर्ड टेम्परेचर है, ये सौ डिग्री है तो फ़िज़िकल स्टेट बदलती। फ़िज़िकल स्टेट, यहाँ लिक्विड से गैस हो गया 100 डिग्री पे पानी गैस बन जाएगा ना बच्चे, वेपर फेम में आ जाएगा। तो डेल्टा एनजी बदल गया, डेल्टा एनजी बदलती, डेल्टा एच डेल्टा यू में फ़र्क आ जाना है। और प्रेशर वॉल्यूम में कांस्टेंट प्रेशर पूछा है तो डेल्टा एच बताओ, कांस्टेंट वॉल्यूम पूछा तो डेल्टा यू बताओ। ठीक है जी, तो ये सारी की सारी बातें किससे रिलेटेड है? ये है फैक्टर अफेक्टिंग, और मैं बार बार कह रहा हूँ इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको एग्जाम्स में मिलते हैं। बोलो बच्चे बोलो।
टेम्परेचर प्रेशर प्रेशर चेंज करते।
बिल्कुल है, फ़िज़िकल स्टेट बदल जाएगी बच्चे, बिल्कुल है। टेम्परेचर को मैंने तो इसलिए दोनों चीजें लिखी ना, टेम्परेचर एंड प्रेशर। मान लो टेम्परेचर 298 केल्विन को एक बात समझना, जपनीत एक बात समझना, प्रेशर के बारे में उतने प्रैक्टिकल नहीं है हम लोग, टेम्परेचर के बारे में बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल है। तो मैं हजार बुक्स भी पढ़ लूँ थर्मोडायनेमिक की ना, क्लियर, जैसे मान लो आप एक पढ़ लेते हो, दो पढ़ लेते हो, तो हम क्या आते हैं सात आठ पढ़ लेते हैं, बस इतना फर्क रहता है ना। लेकिन सात आठ पढ़ने के बाद में पता चलता है सबका मालिक एक, मतलब आप एक ही पढ़ के उतने सेटिस्फाई हो जाओ जितनी सात आठ पढ़ी है आपने। उसमें ना प्रेशर का वेरिएशन उतना ज्यादा नहीं दिखता, क्योंकि मुझे नहीं पता ना कितने प्रेशर पे H2O liquid H2O solid बन जाएगा, कितने प्रेशर पे H2O liquid H2O gas, ये डेटा मेरे पास अवेलेबल नहीं है बुक्स के अंदर। तो इसीलिए ना जितनी भी बुक्स हैं वो सारा टेम्परेचर से ज्यादा पंगा लेती हैं, प्रेशर से कम लेती हैं। हाँ प्रेशर बदलेगा, अब इफेक्ट तो आएगा, इफेक्ट तो आएगा। तो मैंने लॉजिक बताया कि बुक्स प्रेशर पे ज्यादा काम क्यों नहीं करती हैं, उनको, उनके पास डेटा ही अवेलेबल नहीं है। हाँ मुझे पता है पानी जीरो पे सॉलिड है, पानी जीरो से सौ के बीच में लिक्विड है, और जैसे आपके पास सौ क्रॉस किया गैस, ये डेटा मेरे पास है, आपके पास भी है, हर बुक के पास है। प्रेशर का डेटा उनको इधर उधर से निकालना पड़ेगा। ठीक है जी।
Yes.
चलो, आप समझ गए मेरी बात को। नेक्स्ट फ़िज़िकल स्टेट से लेकर एलोट्रोप से लेकर क्वांटिटी से लेकर कॉन्सेंट्रेशन से लेकर टेम्परेचर प्रेशर से लेकर फर्दर आपके पास था क्यूपी निकालना है कि क्यूवी निकालना है। अब मैं थोड़ा सा आपको डिफरेंट क्वांटिटीज की तरफ़ लेके जा रहा हूँ, ध्यान से सुनना और समझना। थर्मोडायनेमिक क्वांटिटीज और गलती से भी इसमें ध्यान हटा लिया तो जिस चैप्टर को आपने पढ़ना शुरू किया, इसका मान लो पहला पोर्शन आपका अच्छा हो गया और दूसरा पोर्शन ये अच्छा नहीं हुआ तो केमिस्ट्री में तो केमिस्ट्री आनी ना बच्चे। थर्मोडायनेमिक्स वो फ़र्स्ट एंड सेकंड लॉ के बारे में उतना नहीं पूछते, जितना किसके बारे में पूछते हैं, जो पोर्शन हम करने जा रहे हैं। तो इसमें मेरी भी ड्यूटी बनती है कि मैक्सिमम आपको करवाऊं, क्लियर? तो थर्मोडायनेमिक क्वांटिटीज के बारे में मैं आपसे ज़िक्र करने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनना। नंबर वन, ये है मेरे पास heat of combustion, heat of combustion, ठीक है जी। तो इसके कैरेक्टरिस्टिक्स देख लें। हीट ऑफ़ कंबशन की सबसे पहले डेफिनेशन, हम यही डेकोरम ऑलवेज फॉलो करेंगे। सबसे पहले डेफिनेशन देंगे, क्लियर। तो मैंने आपको बोला क्या, हीट इवोल्व्ड, इसमें ज़्यादा वर्ड्स नहीं सीखने हैं। चलो ठीक है, हाँ जी, हीट ऑफ़ कंबशन का डिस्कशन चल रहा था, डेफिनेशन चल रही थी बच्चे। हीट यहाँ ऑलवेज क्या होएगी, इवोल्व होएगी, ठीक है। ये ऑलवेज ही एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है। जब भी मेरे साथ आप क्वेश्चन करो, मैंने कम से कम दस क्वेश्चन लगा रखे हैं मेरे बोर्ड पे, मैं आपको थोड़ी देर में लेकर आता हूँ, लेकिन आप पहले डेफिनेशन सुन सुनकर समझो। डेफिनेशन क्या हुई, हीट इवोल्व्ड एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। बस सिंपल क्या बोलना आगे, ड्यूरिंग the combustion. अब कंबशन किसका हो, किसी भी सबस्टांस का हो सकता है। कार्बन को भी बर्न करवा सकते हो, मीथेन को भी बर्न करवा सकते हो, इथेन को भी बर्न करवा सकते हो, इथीन को भी बर्न करवा सकते हो, बर्न तो यार इथेनॉल को भी करवा सकते हो। लेकिन मेरा कहना पता है क्या है, आपको कंबशन की रिएक्शन लिखनी आनी चाहिए। अगर आप कंबशन की रिएक्शन लिखना नहीं जानते हो ना, फिर मामला गड़बड़ हो जाएगा। जैसे उसने बोल दिया heat of combustion of methane, heat of combustion of methane, heat of combustion of methane, उसने बोल दिया कि सो एंड सो वैल्यू है, तो आपको heat of combustion of methane की इक्वेशन लिखनी आनी चाहिए। तो मैं इसीलिए आपसे एफर्ट्स मार रहा था, मीथेन लिखो, O2 लिखो, जितने कार्बन उतने CO2 बनाओ, क्लियर ना, जितने हाइड्रोजन उसके हाफ वाटर बनाओ, और जो वैल्यू पेपर वाला दे देगा उसको यहाँ लिख दो, क्लियर ना। अब एक कार्बन है, एक कार्बन है, चार हाइड्रोजन है, चार हाइड्रोजन है, यहाँ मेरे पास ध्यान से देखना भी, चार ऑक्सीजन है प्रोडक्ट साइड में, तो टू ओ टू लिख दिए। क्या मुझे ये इक्वेशन कोई बैलेंस करके दे देगा? पेंटेन की बर्निंग की इक्वेशन बैलेंस करके दे दोगे बच्चे? जल्दी से बताओ।
पेंटेन की burning five CO2 six water hmm eight oxygen.
Eight oxygen.
इधर से आपने टेन उठाए, सिक्स उठाए, सिक्सटीन हो गए, एट हो गए, ठीक है जी। ये एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। अगर ये कंबशन आपको लिखना आता है तो आप आगे जितने भी क्वेश्चन आएँगे ना उनको इजीली सोल्व कर लोगे। अब एक छोटी सी बात और बतानी थी आपको, क्लियर। इसकी एप्लीकेशन क्या है, इसके यूजेस क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, हीट ऑफ कंबशन की आपके पास यूजेस क्या है, एप्लीकेशन क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, क्लियर। अब कभी भी आप चिप्स खाते हो, कुरकुरे खाते हो या फिर ऐसा कोई भी फूड मटेरियल खाते हो ना, सब पे एक ना टेबल बनी रहती है, फ्रंट बैक साइड में एक टेबल बनी रहती है, उस पर कैलोरीफिक वैल्यू लिखी रहेगी, कैलोरीफिक वैल्यू। तो ये आपको हेल्प कर रहा है, clear, calculation in the calorific value, calorific value calculate करने में हेल्प कर रहा है। और कैलोरीफिक वैल्यू के बारे में एक बात बताऊँ मैं आपको, it is calculated per gram, ये हमेशा पर ग्राम ही कैलकुलेट होगी। जिस फूड की पर ग्राम, वापस सुन लो, जिस फूड की पर ग्राम, वापस बोल रहा हूँ क्या है, एप्लीकेशन और importance of the heat of combustion. तो बड़ी सिंपल सी बात बोल रहा हूँ, ये कैलोरीफिक वैल्यू की कैलकुलेशन में मेरी हेल्प कर रहा है। कौन? हीट ऑफ कंबशन। तो वापस बोल रहा हूँ, जिस फूड की, जिस फूड मटेरियल की पर ग्राम, पर ग्राम, हम न्यूट्रिशन नहीं देख रहे, हीट देख रहे हैं कि किस फूड से ज्यादा हीट मिल सकती है पर ग्राम। जितनी ज्यादा हीट इवोल्व होएगी, मैं अंडरलाइन कर रहा हूं, हाईलाइट कर रहा हूं, जितनी ज्यादा पर ग्राम हीट इवोल्व होएगी उतना अच्छा उसको हम लोग हीट डोनर, उतना अच्छा हम उसको कैलोरी, कैलोरी, कैलोरी डोनेशन करने वाला फूड मानते हैं। तो गुड फूड के लिए मुझे पर ग्राम कैलोरीफिक वैल्यू ज्यादा चाहिए। अब आपको इस टाइप के क्वेश्चन पे आना पड़ेगा, तब आप समझोगे। तो मैंने तैयारी पहले से कर रखी है। एग्जाम्पल नंबर 15 मुझे बता रहा है, सुनो बच्चे, आपको सब ये पीछे वाले पेज पर लेके जाऊं, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। सबसे पहले डेफिनेशन दे दो बच्चे, रिएक्शन लिखनी आनी चाहिए आपको, फिर बताया इसका यूज क्या है। ये पर ग्राम कैलोरीफिक वैल्यू जितनी ज्यादा हीट इवोल्व करेगा पर ग्राम कोई भी सबस्टांस, उतना अच्छा फूड मान के चलेंगे। न्यूट्रिशन की बात नहीं कर रहा, एक बार ना एनसीईआरटी खोल के देखना, वो आपको बोलेगा पीनट्स खाओ 100 ग्राम, 100 ग्राम या बादाम खा लो एलमंड्स। आपको पता है आपके लिए बेस्ट इन सर्दियों में एलमंड, न्यूट्रिशन वाइज बात नहीं कर रहा बच्चे, मैं मैं बात कर रहा हूं कैलोरीज। कैलोरी ज्यादा कौन दे रहा है? पीनट्स दे रहे हैं। 100 ग्राम पीनट ज्यादा एनर्जी देंगे as compare to 100 gram almonds. Clear ना? ज्यादा आपकी बॉडी को गर्मी किससे मिलेगी? 100 ग्राम मूंगफली खाने से बजाय हाँ पीनट से, ठीक है। चलो मैं आपको यहाँ लेके चलता हूं, सुनना बच्चे। Delta H combustion of ethane, ethane मतलब सी टू एच सिक्स हो गया, इथाइन मतलब सी टू एच टू हो गया, ठीक है।
ये दे रखा माइनस थ्री फोर्टी वन, ये माइनस थ्री हंड्रेड टेन। तो कोई भी बच्चा इथेन देखकर बोलेगा सर अच्छा फ्यूल, अच्छा फूड, फ्यूल भी बोल सकते हो, अच्छा फ्यूल अच्छा फूड कौन है, अच्छा हाइड्रोकार्बन, ज्यादा एनर्जी देने वाला इथेन है। जबकि मैं कहता हूं जल्दीबाजी मत करो, ये इसने दे रखा है उसको किलो कैलोरीज में पर मोल में, ये वैल्यू पर मोल की है। तो मैंने क्या कहा, better fuel is one which possess high calorific value per gram. और इसका मोलिकुलर वेट कितना है बच्चे इथेन का, क्लियर, 24 प्लस 6, और इसका कितना है 24 प्लस 2। ओके, तो मैंने क्या किया, ये पर मोल था, ये पर मोल था, मैंने पर ग्राम निकाला बाय 30, ये मैंने पर ग्राम निकाला बाय 30, माइनस eleven point thirty seven, minus eleven point nine two. अब बताओ जी अच्छा फ्यूल कौन हुआ, क्लियर। पहले देखने में कौन लग रहा था आपको, हाँ जी पहले देखने में आपको कौन लग रहा था, इथेन, जबकि एक्चुअल में कौन है, इथाइन। अब मैं आपको इसका एविडेंस भी दे देता हूं। देखना कभी भी वेल्डिंग में ना नौवीं दसवीं याद करो, हमारे, हमारे एक हाइड्रोकार्बन ग्यारहवीं के अंदर इथाइन के एप्लीकेशन बता रखे हैं, वहां पर क्या बताया हुआ उन्होंने, oxy acetylene flame, oxy acetylene flame. अब जो ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम की बात करोगे ना बच्चे, ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम, तो वहां एसिटिलीन मतलब इथाइन को अच्छा फ्यूल मान के चलता है वो, क्योंकि मैंने क्या निकाला, पर mole minus three forty one, पर मोल माइनस थ्री हंड्रेड टेन, पर ग्राम क्या हो गया इलेवन थर्टी सेवन और eleven ninety two. Which one is the good fuel, that is the ethyne. तो आपको शायद मेरी बात समझ में आ गई हो मैं क्या बोल रहा हूं। मेरे अकॉर्डिंगली कंबशन में जो पर ग्राम ज्यादा हीट इवोल्व करवाएगा, पर ग्राम जो ज्यादा हीट इवोल्व करवाएगा, that will be the very good fuel और वेरी गुड फूड। क्लियर हुई बात ये वाली? ये क्वेश्चन भी दिमाग में आ गया बच्चे,
Yes sir.
पक्का ना? तो इस पर बेस्ड भी क्वेश्चन आपको पूछ सकता है। क्लियर है? हमारे कल तीन क्वेश्चन भी पेंडिंग रह गए जो हमने करने थे ना, याद आ रहे?
Yes sir.
चलो ठीक है, ये फिफ्टींथ क्वेश्चन हमने किया। ऐसे मैंने पूरी लंबी लिस्ट बना रखी है, पूरी सारे क्वेश्चन बिना करे ना आप चैप्टर कवर कर ही नहीं सकते, ये सारे क्वेश्चन करेंगे हम लोग, ठीक है। चलो अब मैं वापस आ रहा हूं, ध्यान से सुनना और समझना। नेक्स्ट मेरे पास इसके अंदर कौन आ रहा है, नंबर टू। ये सब नोट कर लिया आपने, तो नेक्स्ट नंबर टू पे चलते हैं। Delta H formation, delta H formation, clear. इसको आप क्या बोल देते हो, enthalpy of formation, enthalpy of formation बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में जा रहा है। क्लियर है? मुंह बड़ा हो गया ज्यादा इसका बेचारे का, छोटा कर देते हैं। लो जी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में जा रहा है, ध्यान से सुनना और समझना बच्चे। क्लियर? सबसे पहला काम क्या करना होता है, अब आप ट्रेंड फॉलो करो। सबसे पहले आपको डेफिनेशन देनी है, सबसे पहले आपको डेफिनेशन देनी है, सबसे पहले आपको डेफिनेशन देनी है। अगर आप मेरे को सुन पा रहे हो तो डेफिनेशन क्या दोगे, heat evolved, और एब्जॉर्ब्ड। बच्चे कहते हैं एक टर्म लिख सकते हैं कोई भी, मैंने कहा लिख सकते हैं हीट चेंज, एंथैल्पी चेंज, इस पूरे दोनों वर्ड्स को हटाकर हीट चेंज, क्योंकि मुझे नहीं पता ना किसी भी कंपाउंड का बनना एक्सो होएगा कि एंडो होएगा। लेकिन अगर कहीं एक्सो है, अगर कहीं एक्सो है तो स्टेबल है, अगर कहीं एंडो है तो कंपेरेटिवली क्या है, अनस्टेबल है। मैं हर जगह ये बात बोलता हूं, तुम भी सुन लो कि अगर ओजोन बने, अगर ओजोन बने तो ओजोन अनस्टेबल है, क्यों? हीट एब्जॉर्ब हो रही है। अगर कभी भी किसी और कंपाउंड, 99% कंपाउंड, ये बात मैं बोलने में बिल्कुल नहीं डर रहा, 99.99% कंपाउंड्स के अंदर हीट इवोल्व भी हो रही है, लेकिन जहां जहां हीट एब्जॉर्ब हो गई ड्यूरिंग द फॉर्मेशन, मान के चलो, मान के चलो, मान के चलो कि वो कंपाउंड क्या बनेगा, अनस्टेबल। सुन पा रहे हो क्या कह रहा हूं मैं आपसे? Heat change during the, wording सुनना बच्चे, during the formation of one mole of substance, one mole of substance, one mole of compound, one mole of compound, clear, from the standard states of elements, from the standard state of the element. जिस बात को अंडरलाइन करना बनता है, standard state of the elements, इस बात को अंडरलाइन करना बनता है, standard state of the elements, clear. जैसे मैं आपको बताऊं, कार्बन की स्टैंडर्ड स्टेट ग्रेफाइट है, मोर स्टेबल। और अगर इसी तरीके से मैं आपको डायमंड की बात करूं तो इसकी स्टैंडर्ड स्टेट नहीं है। जैसे मैं आयरन की बात करूं तो आप जानते हो इसकी स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड मतलब 298 केल्विन पे 1 बार पे कौन है जी, सॉलिड है, लिक्विड नहीं है। अगर मैं इथेनॉल की बात करूं तो इसकी स्टैंडर्ड स्टेट क्या है, इसकी स्टैंडर्ड स्टेट लिक्विड है, ठीक है जी। ऐसी मैं हाइड्रोजन की बात करूं उसकी स्टैंडर्ड स्टेट क्या है, गैस है। ऐसी मैं ब्रोमीन की बात करूं, अगर आप मेरे को सुन पा रहे हो तो ब्रोमीन की बात करूं तो ब्रोमीन की स्टैंडर्ड स्टेट लिक्विड है, वेरी गुड। और आयोडीन की बात करूं, इसकी स्टैंडर्ड स्टेट है क्या, सॉलिड है। तो इसीलिए मैं जो बात बोल रहा हूं उसको ध्यान से सुनना और समझना, क्योंकि हम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में चल रहे हैं। अभी पहले नंबर पे मैंने क्या सिखाया, कंबशन, उसका हाथों हाथ एक क्वेश्चन उठा लिया। अब मैं क्या उठा रहा हूं, हीट ऑफ फॉर्मेशन। और आपको पता है इसके बाद इमीडिएट मैं हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन उठाऊंगा। मेरी कई क्लास में थे ना, अगर मेरे को 7 दिन मिल जाए ना इस चैप्टर में, तो मैं पूरा की पूरा एक लेक्चर दे देता हूं हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन को। मुझे पता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो। सुनो, heat of formation and enthalpy of formation की बात हो रही है, क्लियर। इसके अंदर मैंने क्या समझाया, डेफिनेशन। डेफिनेशन क्या है, हीट इवोल्ड और absorbed during the formation of, clear, 1 mole of the substance और compound from the standard state of the element, standard state of the elements, ठीक है जी। तो standard state of the elements की बात करूं तो ध्यान से सुनना, मैंने हाइड्रोजन उठाया, गैस, मैंने क्लोरीन उठाया, गैस, इससे क्या बन गया? HCl। ये प्लस माइनस कुछ भी हो, लेकिन जनरली माइनस होता है, एक्सो होता है। तो क्या ये हीट ऑफ फॉर्मेशन का करेक्ट इक्वेशन है? हाँ, वन मोल बनना चाहिए। It should be half, it should be half, और ये cross. Now it is a correct heat of formation. ठीक है जी, चलो अब मैं calcium oxide solid CO2 gas से कैल्शियम कार्बोनेट सॉलिड बना रहा हूँ। कैल्शियम कार्बोनेट सॉलिड बना रहा हूँ। Is it delta H formation? क्या ये करेक्ट है? यहाँ तो वन मोल ही बन रहा है बच्चे, तो बिल्कुल ठीक हो गया, परफेक्ट हो गया। मना कर रहे हैं, ईशान मना कर रहा है। ईशान मना क्यों कर रहा है बेटा? अर्श, अर्श, अर्श कह रही ठीक है, अर्श बच्चा ना, ऐश, ओके, ऐशप्रीत, ऐशप्रीत कह रही है कि ये आ, सही लिखा है, ईशान कह रहा है गलत लिखा है। ईशान तुम समझाओ बेटा।
इनकी स्टैंडर्ड स्टेट नहीं है।
नहीं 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 <laughs> एलिमेंट तो है ही नहीं ना ये, these are the compounds. Ishan बोला नहीं, नो करने के बाद उसको बोलना चाहिए था ये कंपाउंड्स हैं, एलिमेंट्स नहीं है। That's why बच्चे, ऐशप्रीत सुनना बच्चे, ये कोई नहीं, कोई नहीं बच्चे, चलता है ठीक है। ये CaO, CO2, CaCO3 solid बना ना, तो ये एक्चुअल में हीट ऑफ फॉर्मेशन का रिएक्शन नहीं है। मुझे क्या करना पड़ेगा, स्टैंडर्ड स्टेट ही उठानी पड़ेगी, मुझे स्टैंडर्ड स्टेट ही उठानी पड़ेगी। ठीक है बच्चे, एक सेकंड ना, मैं अपना डोर बंद करवा लूँ, लाइट वापस आ गई। हाँ जी बच्चे, अब अगर तुम कैल्शियम कार्बोनेट बनाना ही चाहते हो ना, तो कैल्शियम लिखा सॉलिड, कार्बन लिखा सॉलिड, वो भी कैसा होना चाहिए, इन the graphite form, ठीक है जी, एंड 1.5, वन एंड हाफ O2 क्या होना चाहिए, गैस फॉर्म। ये तीनों आपस में रिएक्ट करके कैल्शियम कार्बोनेट सॉलिड बना रहे हैं। अब सारी चीजें वर्ड टू वर्ड मैच कर गई हैं। सॉलिड है, होना चाहिए, ये सॉलिड और ग्रेफाइट है, सॉलिड और ग्रेफाइट है, हाँ जी, ये गैस है, हाँ जी, ये कैल्शियम कार्बोनेट का एक मोल बना, हाँ जी, तो यहाँ delta H heat of formation under standard condition हो जाएगी। इसको एक्सो एंडो इसके बारे में हमारा कंट्रोल नहीं है, ये सारा हमने बुक वाले पे छोड़ रखा है। चलो एक और, ये, ये 100% हीट ऑफ फॉर्मेशन है। लो जी, मैंने इथीन लिखा, मैंने इस पे पानी डाल दिया, ये गैस है, ये स्टैंडर्ड स्टेट में लिक्विड है, दोनों ने मिलके इथेनॉल, हाइड्रेशन ऑफ इथीन, ये liquid, is it the heat of formation?
क्या ये हीट ऑफ फॉर्मेशन की रिएक्शन है? अब तो समझ गए क्यों नहीं है सारे बच्चे। हाँ है ना, ठीक है। तो ये हीट ऑफ फॉर्मेशन की रिएक्शन नहीं है। आपने एलिमेंटल स्टेट तो ली नहीं, आप कंपाउंड्स लेके बैठ गए, ठीक है, कंपाउंड्स लेके बैठ गए, तो इसीलिए कंपाउंड्स के केस में डेल्टा एच एफ नहीं होता। इसीलिए अगर कोई चेकलिस्ट तैयार कर रहा है तो पहली चेकलिस्ट स्टैंडर्ड फॉर्म होनी चाहिए, पहली चेकलिस्ट स्टैंडर्ड फॉर्म होनी चाहिए। दूसरी चेकलिस्ट ध्यान से सुन लेना, वन मोल बनना चाहिए, स्टैंडर्ड फॉर्म होनी चाहिए, और स्टैंडर्ड फॉर्म में किसकी होनी चाहिए? एलिमेंट्स की होनी चाहिए। स्टैंडर्ड स्टेट भी किसकी होनी चाहिए? एलिमेंट्स की, not compounds, not compounds, not compounds. इसीलिए किसी को कई बार बच्चे बोलते हैं सर हमें फॉर्मेशन नहीं आता, हमने तो ऑर्गेनिक पढ़ी नहीं, पहली थर्मो पढ़ा दिया आपने। मैंने कहा नीड ही नहीं है, मुझे तो एलिमेंट की हेल्प से इथेनॉल बनाना है, मुझे कंपाउंड की हेल्प से थोड़ी बनाना है। और वन मोल बनना चाहिए। दूसरी बात, अगर कोई इथेनॉल की एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन की रिएक्शन लिखना चाहता है तो क्या लिखेगा जी? यहाँ दो कार्बन, एक तो सॉलिड होने चाहिए, दूसरा ग्रेफाइट होना चाहिए अगर आप मेरे को सुन पा रहे हो, फिर तीन हाइड्रोजन होने चाहिए गैस फॉर्म में, और हाफ ऑफ O2 होना चाहिए गैस फॉर्म में। ठीक है जी, ये एग्जैक्टली मेरे पास हीट ऑफ फॉर्मेशन की रिएक्शन बन जाएगी, ये एग्जैक्टली मेरे पास हीट ऑफ फॉर्मेशन की रिएक्शन बन जाएगी अगर आप मेरे को सुन पा रहे हो तो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दो एंथैल्पीज आपने की हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दो एंथैल्पीज आपने की हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है जी, नेक्स्ट तीसरे नंबर पे आ रहा हूं। मैंने आपसे पहले ही कहा था कि इसमें मैं किसको शुरू करने वाला हूं, enthalpy of the neutralization is very very important, very very important. Delta H N under standard conditions. ठीक है, now listen carefully. सबसे पहला काम आपको भी पता है, मुझे भी पता है, हम क्या लिखते होते हैं, डेफिनेशन। सबसे पहला काम डेफिनेशन, लिसन केयरफुली। फिर वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस पे चलेंगे, उसके बाद चैप्टर खुल जाना है। फिर आप heat of solvation, heat of solution, enthalpy of ionization, atomization, हाँ, इसके बाद सब्लिमेशन, इसके बाद फिर वेपोराइजेशन, उसके बाद फ्यूजन, ढेरों एंथैल्पी नाम पढ़ते जाओ, दिमाग में डेफिनेशन बनाते जाओ। क्लियर? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट की लिस्ट पहले बना लेते हैं। क्लियर? उसके बाद फिर हम सेकंड लॉ THERMODYNAMICS पे चल सकते हैं, उसमें भी फॉर्मूलों का कलेक्शन करना है। अगर इसको ढंग से कर लिया तो फिर काम हो जाएगा आपका बढ़िया वाला। चलो डेफिनेशन क्लियर। इसमें हीट इवोल्व की बात कर रहा हूं मैं, इसमें भागूँगा नहीं, धीरे धीरे चलूँगा। हीट इवोल्व कब? During the reaction in between One N, one N, one N को बच्चे समझ पा रहे हैं, नहीं तो मैं लिखने वाला था वन इक्विवेलेंट, जानबूझ के मैंने वन एन लिख दिया। One N of strong acid and one N of the strong base heat evolved, क्या ये ऑलवेज एक्सो होएगा? मेरी तरफ से हंड्रेड परसेंट यस है। ठीक है जी। During the reaction in between one N of strong acid and one N of the strong base. Check करें इसको, यहाँ मैंने NaOH लिखा, यहाँ मैंने HCl लिखा, क्लियर। आपको पता है काइनेटिक्स के अकॉर्डिंगली ऐसी रिएक्शन सुपर फास्ट होती हैं। ये NaCl, ये वाटर बन गया। डेल्टा H की वैल्यू कैलोरीज में लिखनी हो 37 किलो कैलोरीज पर इक्विवेलेंट, अगर आप मेरे को सुन पा रहे हो, पर इक्विवेलेंट, पर इक्विवेलेंट, पर इक्विवेलेंट, पर इक्विवेलेंट का मतलब आजकल तो बच्चे समझने लग गए होंगे। One H one O H react to each other will form water, it is minus thirteen point seven kilo calories per equivalent. One equivalent का मतलब समझने लग गए ना, सबसे इजी टर्म होती है इक्विवेलेंट। वन इक्विवेलेंट का मतलब क्या हुआ, एक एच एक ओ एच, एक एच एक ओ एच, एक एच एक ओ एच। अगर आप मेरी बात को सुन समझ पा रहे हो तो आपको खुद ही आपके सब्जेक्ट में हेल्प होने लग जाएगी। इसी का दूसरा वैल्यू हम किलो जाउल्स में लिख देते हैं, 57.1 किलो जाउल्स पर इक्विवेलेंट। कोई बच्चा कहेगा सर मैं इसको पर मोल लिख सकता हूं, तो आप बताओ यस और नो, क्या मैं इसको पर मोल लिख सकता हूं फॉर दिस पर्टिकुलर इक्वेशन? ओए ये क्या है, हाँ ना में जवाब ही तो देना है। हाँ जी, नहीं नहीं वही कह रहा हूं ना, अगर हाँ इसका एन फैक्टर वन है तो आप इसको पर मोल लिख सकते हो, लेकिन अगर मैं इसकी जगह H two S O four, clear, calcium hydroxide, यहां बना दिया कैल्शियम सल्फेट, दो वाटर, अगर मैं इसका वन मोल, वन मोल लेकर चलूं, कुछ भी नहीं बच्चे, सॉल्यूशन पड़ा हुआ है, इक्विलिब्रियम पड़ा हुआ है, पढ़ा हुआ है तो क्लियर, तो आपको खुद ही खुद की हेल्प करते हुए दिख जाओगे आप। 13.7 यूनिट पे डिपेंड करेगा ना बच्चे, 13.7 किलो कैलोरीज। अगर मैं पर मोल लिख गया तो ये हो गया गलत। अगर मैं लिख गया minus thirteen point seven into two kilo calories per equivalent तो भी हो गया गलत, है ना। मैं जानबूझ के ऐसा कर रहा हूं ताकि तुम्हारे दिमाग में सारी बातें बिना क्वेश्चन पूछे आ जाएं। किलो कैलोरीज पर इक्विवेलेंट ठीक है, 13.7 into two kilo joule per mole, मेरी गलती, kilo calories, kilo calories per mole, ये बिल्कुल ठीक है, क्योंकि एक मोल ने दो एच प्लस दिए, एक मोल ने दो ओ एच दिए, दो वाटर बने, और दो वाटर बनने में जस्ट 13.7 का डबल एनर्जी प्रोड्यूस होएगा। लेकिन जब मैं पर इक्विवेलेंट बोलूँगा तो मैं बाय डिफ़ॉल्ट, जब मैं पर इक्विवेलेंट बोलूँगा, जब मैं पर इक्विवेलेंट बोलूँगा तो मैं बाय डिफ़ॉल्ट, जब मैं पर इक्विवेलेंट बोलूँगा तो मैं बाय डिफ़ॉल्ट एक एच और एक OH की रिएक्शन करवा रहा हूँ। तो ये हमारे पुराने चैप्टर पढ़ने का हमें फ़ायदा हो सकता है अगर मैंने ढंग से पढ़ा हुआ है। मैं आपसे बोलता था ना, if you want to calculate pH, अगर आप पीएच कैलकुलेट करना चाहते हो then your concentration term should be in the normality, कि 1 M H two S O four कभी भी, 1 M H two S O four कभी भी मुझे एच की करेक्ट इंफॉर्मेशन तो दे ही नहीं रहा। अगर मैं 1 N H two S O four बोलता हूँ, 1 एन 1 एन तो एक एच है, तो वही तो कह रहा हूँ पर इक्विवेलेंट मतलब एक एच, एक ओ एच, एक पानी। अच्छा बात सुनो, क्या ये reaction heat of formation of water है?
नो सर क्योंकि टू मोल्स बन रहे हैं।
अच्छा फिर ये तो होएगी heat of formation of water.
मतलब स्टैंडर्ड कंडीशंस में।
नहीं, एच और OH कौन सी स्टैंडर्ड कंडीशन में होंगे? एलिमेंट थोड़ी है, आयन है वो तो। तो, तो जपनीत, जपनीत का पहला एक्सप्लेनेशन भी बिल्कुल गलत था, दूसरा भी बिल्कुल गलत आ गया। जपनीत ने देखा नहीं रिएक्टेंट साइड में, वही कह रहा हूँ एच ओ एच से तो कभी पानी बनना हीट ऑफ फॉर्मेशन का डेफिनेशन ही नहीं है। तो जपनीत ने पहली बात बोली कि दो बन रहे हैं, पहली गलती हो गई। आपको दो पे ध्यान नहीं देना, आपको ध्यान देना रिएक्टेंट साइड में। रिएक्टेंट साइड में एलिमेंट नहीं लिख रखे बच्चे, आयंस लिख रखे हैं। तो आपका आंसर क्या आना चाहिए था? मैंने बोला is it the heat of formation of water molecule, your answer should be sir ion है, हो ही नहीं सकता। ये क्या होने चाहिए थे? एलिमेंट्स। ठीक है भाई,
यस।
चलो तो पिछले इस पेज में किसी को डाउट आ रहा हो तो डिस्कशन करो, ये फॉर्मेशन का था और ये मेरे पास एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन का है जो अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी स्टार्ट ही हुआ है, ये मान के चलो। आगे बढ़ूं भाई, चलो। अगर मेरे पास वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस और opposite weak base strong acid आ जाए तो जो हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन है बच्चे वो डिक्रीज करेगी, वो डिक्रीज करेगी, हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन डिक्रीज करेगी। कैसे? ये एसिडिक एसिड है, आपको पता है एसिडिक एसिड का अल्फा वन होता है, हाँ मुझे इंतजार था आपकी नो का। मैं तो जानबूझ के बोलूँगा ताकि आप मेरे को इस मामले में बात करो, प्रोवोक करूँगा मैं आपको इस मामले में कि एसिटिक एसिड का अल्फा लेस देन वन है। अगर आप इसका भी वन एन, इसका भी वन एन, तो जित अगर आप कॉन्सेंट्रेशन वन एन लेके चलो उससे क्या फर्क पड़ता है? अल्फा तो वन, अल्फा तो वन नहीं है ना बच्चे, तो ये अपने OH पूरे पूरे दे देगा, लेकिन सामने से तो H कम आ रहे हैं ना, क्लियर। तो इसीलिए जो इसका हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन होएगा, जो इसका हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन होएगा उसका magnitude less than 57.1 kilo joule per equivalent से कम होएगा। बच्चे हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन से ध्यान मत हटा लेना, मैं बार बार कह रहा हूँ, नहीं तो आपके साथ इस पर्टिकुलर में बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। मैंने आपसे कहा अगर मैं वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस, वीक बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड ले लूँ तो हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन 57.1 से कम हो गया। ये मैग्नीट्यूड डाला मैंने, क्यों कम हो गया? रीजन ढूंढते हैं, रीजन डेल्टा एच की वैल्यू कम होने का रीजन कोई बता पाएगा? Why the value of delta is less than 57.1?
क्योंकि OH नेगेटिव ज़्यादा है, H positive कम।
हाँ, इसका परफेक्ट रीजन अगर चार ऑप्शन में डालना हो तो मान लो तुम, तुम पेपर सेटर हो, तुम पेपर का क्वेश्चन बना रहे हो, तो क्या लिखोगे चार ऑप्शन में? आ, ये प्रनीत ने एक आंसर ठीक बोला, इसमें से निकालूं, प्रनीत वाली बात से निकालूं एक बात मैं, सुनो, वो कह रही है कंप्लीटली न्यूट्रलाइज नहीं करता, इस बात से मैं निकालता हूं। देखो इसने अपने एच, इसने अपने OH दिए, वो जो एनर्जी निकली ना बच्चे, उस एनर्जी का कुछ पार्ट इसको आयोनाइज करने में यूज हो रहा है, क्योंकि है तो ये निकम्मा ही एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड है तो वीक ही, एसिटिक एसिड है तो वीक ही, क्लियर ना? तो एक लाइन बोल रहा हूँ, ध्यान से सुन लेना, क्लियर। रीजन लिख रहा हूँ बच्चे, एनर्जी और इवोल्ड एनर्जी यूज टू, किसमें यूज हो रही है? Use to ionize, use to ionize the weak electrolyte, weak electrolyte को आयोनाइज करने में यूज हो रही है। That's why कुछ पार्ट उसको, उसको अब मेरे को ना एक लाइन याद आ गई, अभी मेरा केमिकल बॉन्डिंग चल रहा है एक, अ, आप ही के ड्रोपर बैच में, उसमें मैंने केमिकल बॉन्डिंग की लाइन बोली, मैंने कहा जी प्रमोशन की कंडीशन एसेंशियल नहीं है, लेकिन प्रमोशन अगर होना है, प्रमोशन अगर होना है, प्रमोशन अगर होना है तो एनर्जी पता है कहाँ से आती है? जो बॉन्ड बन रहे होते हैं वहीं से आती है।
मैं लिंक कर रहा हूँ यहाँ पे। तब केमिकल बॉन्डिंग में थोड़ा कम समझते थे चीज़ों को, अब तो तुम स्मार्ट हो गए बहुत ज़्यादा। क्लियर ना? ऐसे ऐसे जैसे आगे बढ़ोगे अपने आप ही स्मार्टनेस, सुनने से स्मार्टनेस अपने आप आ जाती है। कोई पर्टिकुलर रिस्पॉन्सिबल नहीं है। जैसे कल कुछ बच्चों का फोन आ रहा था, सर कॉलेज अपग्रेड हो गया, सर सर सोडी वजह ना हो गया। मैं कहा मेरी मुरी वजह कुछ नहीं है, तुम्हारे पेरेंट्स की वजह से और तुम्हारी मेहनत की वजह से है। हम तो गाइड करते हैं। अब मैंने तुम्हें थोड़ी होशियार बना दिया, तुम अपने आप ही चलते जा रहे हो, चलते जा रहे हो, होशियार बनते जा रहे हो। तो सारा कुछ तुम्ही पे डिपेंड करता है। बार बार कह रहा हूँ, ध्यान से सुन लेना। एनर्जी इवोल्ड, हाँ जी, वहाँ बोल रहा हूँ एनर्जी इवोल्ड, वो जो एनर्जी इवोल्व हुई वही एक्साइटेशन में यूज आ गई। मान लो एक्साइटेशन नहीं हो ना तो यूज नहीं आएगी। और यहाँ इवोल्व होती जा रही, इवोल्व, मान लो वीक है सामने वाला तो उसको आयोनाइज करने में यूज आ गई। तो यहाँ एक पूरी परफेक्ट सी लाइन मुझे समझ में आती है कि अगर आपको delta H ionization, delta H dissociation निकालना हो तो बड़ा सिंपल सा आंसर है बच्चे, इतना तो श्योर है। अच्छा मुझे बताओ, अगर किसी को तोड़ना हो ऐसे, क्लियर, डिसोसिएट करना हो तो बता सकता है कोई एंडो होएगा कि एक्सो होएगा? सोच समझ के आंसर देना, एंडो होएगा, ठीक है। तो हमने बड़ा सिंपल सा ट्रिक खेल लिया, 57.1 माइनस, क्लियर, और यहाँ लिख दिया गया है delta H neutralization of weak, of weak, clear. Weak का मान लो 50 है और ये 57.1 है, इन दोनों का डिफरेंस 7 है, वो किसमें काम आ गया? हीट ऑफ द डिसोसिएशन निकालने में। इसको अंडरलाइन करके हाईलाइट करके लिख लेना। फिर मैं आपसे वापस बोलता हूं एक लाइन मेरी जो मैं बार बार बोलता हूं, आपको शायद समझ में आई मैं क्या बोलने वाला हूं। मैं बोलने वाला हूं कि अगर आप फिजिकल केमिस्ट्री कर रहे हो तो वहां फॉर्मूलों का बहुत बड़ा यूज है, ठीक है जी। तो ये आपको समझ में आया, heat of ionization, heat of dissociation, magnitude of the 57 minus magnitude of the weak, delta H neutralization of the weak, उन दोनों का डिफरेंस हीट ऑफ आयोनाइजेशन है। इससे साफ पता चल रहा है कि वो मान लो 50 था, मान लो इसकी वैल्यू 50 है, तुमने यहाँ 50 लिख दिया 57, तो बीच का डिफरेंस 7, वो 7 कहाँ खर्चा हो गया यहाँ पर। एक बात और बताऊं, 7 डिवाइडेड बाय 57 लिखकर ना तुम अल्फा भी निकाल सकते हो, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन। इसमें तुम्हें मैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से जोड़ दूँगा, lambda MC by lambda M naught, ये होता है पुराने चैप्टर अच्छे करने का रिजल्ट। मल्टी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बनाया जा सकता है, lambda MC divided by lambda M naught, electrochemistry, अगर अल्फा आपको समझ में आ रहा है तो।
सर आपने किसको डिवाइड करके कहा था?
इन दोनों का डिफरेंस आ गया बच्चे, और एब्सोल्यूट से डिवाइड कर दो, एब्सोल्यूट से वहाँ डिवाइड कर दो लैम्डा एम नोट से।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी एब्सोल्यूट में 57.1 ठीक है ना? तो weak acid strong weak base strong acid heat of neutralization कम हो गई। कम का रीजन एक दो बच्चों ने बताया, उसमें से मैंने लाइन बना ली। Energy evolved due to ionization clear ना? वीक इलेक्ट्रोलाइट में यूज हो गई है। Use in the ionization use in the ionization ये टर्म यहाँ पर लिख सकते हो use in the ionization of the weak electrolyte इतनी बात अगर आप समझ गए तो थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं जी। इसके क्वेश्चन सीखते हैं। Calculation of the heat of neutralization calculation of the delta H neutralization सुनना भी ध्यान से। डेल्टा एच का कैलकुलेशन होने जा रहा है। Calculation of the heat of neutralization ध्यान से सुनना। Calculation of the heat of neutralization ध्यान से सुनना भी। 100 millilitre point one N H C L ठीक है जी? ये रिएक्ट कर रहा है 200 मिलीलीटर पॉइंट टू एन किसके साथ? विद एनएच और मेरे से डिमांड कर रहा है delta H delta H neutralization निकालो। तो मैंने एक तरीका लगाया सबसे पहले, डेल्टा एच न्यूट्रलाइजेशन मैं यहां लिख रहा हूं एनवी न्यूट्रलाइज्ड, जिसको तुम देखकर आराम से समझ जाओगे, टीचर आयनिक इक्विलिब्रियम और वापस सॉल्यूशन चैप्टर में चल गया। इन दोनों की कैलकुलेशन क्या हुई? 100 hundred into one ten M L equivalent. इन दोनों की क्या हुई? 40 एम एल इक्विवेलेंट। क्या 40 का 40 न्यूट्रलाइज हो जाएगा?
सर सिर्फ टेन
10 होगा ना, तो NV neutralised divided by 1000, ये क्या कर दिया, जो न्यूट्रलाइज था उसके इक्विवेलेंट बना लिए और मल्टीप्लाई कर दिया 57.1 किलो कैलोरीज, मेरी गलती, किलो जूल्स पर इक्विवेलेंट से, तो एग्जैक्ट तुम्हारे पास आंसर निकल के आ जाएगा। बड़ा आसान सा तरीका है बच्चे, सीधो यूनिटरी से चलो फिर लंबे करो, कुछ नहीं, न्यूट्रलाइज निकालो। मैं इसको सोल ही करता हूं, आप साथ में रहना मेरे। एनवी न्यूट्रलाइज कितना हुआ? 40 माइनस 10 या फिर टोटल 10।
सर टोटल दस।
हाँ ठीक है, टोटल, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मेरे को आप ही का तो आ, इसके अंदर कंसर्न चाहिए ना। लेकर चले वो 10, अच्छा इसे करते हैं, इनमें दोनों में से लिमिटिंग कौन है? 10 है। लिमिटिंग मतलब विच रिएक्ट 100%, ठीक है जी। 10 divided by 1000 into 57.1 kilo joules per equivalent, multiply करके आंसर निकाल दो। क्लियर? मुझे लगता है minus point seven five seven one kilo joules per kilo joules answer आ गया।
Calculation of the heat of neutralisation देखते हैं जी आप क्वेश्चन करोगे कि नहीं। पीछे पेज इसको लिखना हो किसी ने, स्क्रीनशॉट लेना हो किसी ने, लेकिन हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन को अगर आपने मिस कर दिया ना, फिर इसका मतलब आपको इस चैप्टर में अब अगले चैप्टर का इंतजार करना चाहिए। आप अब इस चैप्टर की एलिजिबिलिटी खत्म कर दोगे अपनी। तभी मैंने कहा था मैं इसको कूल रहकर आराम से करवाऊँगा इस टॉपिक को, और इसके बाद सुपर स्पीड खींच देंगे क्योंकि उसमें नाम ही बोलने हैं सिर्फ। चलो जी इस क्वेश्चन को करना भाई। 200 millilitre, clear, point two M H two S O four, okay, react कर रहा है 400 मिलीलीटर, 400 millilitre point one five M calcium hydroxide के साथ। डेल्टा एच न्यूट्रलाइजेशन आपको कैलकुलेट करके बतानी है। मैं आपके आंसर का वेट कर रहा हूं, ये मैं हेल्प कर रहा हूं आपकी इतनी इतनी। पॉइंट फोर फाइव,
नहीं सर पॉइंट फोर फाइव एट
हाँ हाँ फाइनल लिख रहा हूं, किलो जाउल्स, बस ये आंसर आ गया ना फाइनल।
यस।
यहां 80 लिख दिया, क्यों लिख दिया 80? इन दोनों का मल्टीप्लाई, कुछ बच्चों को 40 लग रहा होगा, उन्होंने मोलैरिटी को नॉर्मेलिटी में नहीं बदला। करो करो, कोई चक्कर नहीं है, वो तो आपकी चॉइस है, कोई चक्कर नहीं है।
Four point five.
4.5 ना, यही सेम जो आपने लिखवाया मेरे को, या 0.45?
Four point five.
अच्छा 4.5। अच्छा जी, ये आपने इंटू टू करके क्या कर लिया, 0.3। इन दोनों का मल्टीप्लाई 120 है, इन दोनों का मल्टीप्लाई, इन दोनों का मल्टीप्लाई 80 एम एल इक्विवेलेंट आ चुका है, तो लिमिटिंग 80 है, इससे परफेक्ट आंसर तुम्हारे पास आ जाएगा। कुछ ज्यादा तामझाम करना ही नहीं है, सौखा सा काम है। तो एक तो न्यूट्रलाइजेशन का क्वेश्चन, एक आयोनाइजेशन का क्वेश्चन, एक आपके पास था कि कोई भी अगर वीक है तो हीट क्यों कम हो गई, एक था मोलैरिटी और अगर नॉर्मेलिटी दे रखी हो तो क्या करना है। देखो कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं, अभी तो और क्वेश्चन देने वाला हूं, ध्यान से सुनो और समझो। लो जी बोलो,
Sir.
बच्चे एमएल था ना ML equivalent if you have the ML equivalent you should convert to the ML equivalent को इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइडेड बाय 1000 तो करना पड़ेगा। एक बार मैं पीछे चलता हूँ जिससे तुम्हारी बात बिल्कुल समझ में आ जाएगी। हमने डेफिनेशन किसके लिए दी थी? One normal one equivalent not one ML equivalent ठीक है तो जो एमएल इक्विवेलेंट था ना you should convert the ML equivalent to the equivalent ठीक है जी तो एमएल इक्विवेलेंट को इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करने का तरीका, हज़ार से डिवाइड मार दो इक्विवेलेंट को एमएल तो इसको हज़ार से मल्टीप्लाई कर दो सिंपल चलो जी, अब आपके पास ना डिफरेंट वॉल्यूम्स दे रखी हो और कॉन्सेंट्रेशन सेम दे रखी हो। ध्यान से सुनना भाई। डेल्टा एच अगला क्वेश्चन आ रहा है। मैंने कहा था इसमें टाइम लगेगा ही लगेगा। डेल्टा एच न्यूट्रलाइजेशन आपने कैलकुलेट करना है। ठीक है? If concentrations are same but different volume और जो भी पीछे मेरे साथ सीख कर आया वो स्मार्टली इसको हैंडल कर लेगा तो बहुत बढ़िया बात है। वन एन वन एन दोनों का one N one N fifty millilitre H C L twenty five millilitre NaOH fifty millilitre HCl ten millilitre NaOH clear ten millilitre HCl five millilitre NaOH यहाँ hundred millilitre HCl and then thirty five millilitre NaOH ये चार ऑप्शन दिए और मैक्सिमम हीट ऑफ़ न्यूट्रलाइजेशन आपको बतानी है। पहला क्वेश्चन तो मैक्सिमम हीट ऑफ़, एक सेकंड बस, मैक्सिमम हीट ऑफ़ न्यूट्रलाइजेशन और दूसरा आपको सीक्वेंस बतानी है, ऑर्डर बताना है, decreasing order of heat of neutralisation. आपके साथ हूँ मैं, बताओ जल्दी से। ए वन, हाँ फोर वन में लिख लेते हैं। वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया। हाँ जी, सबसे ज्यादा फोर वन टू थ्री। क्या सारे समझ गए? लिमिटिंग को अंडरलाइन करें। Thirty five, five, ten, twenty five. By chance NaOH इस समय लिमिटिंग हो रहा है, तो जो सबसे ज्यादा एन वॉल्यूम जिसके सबसे ज़्यादा एमएल इक्विवेलेंट होंगे, मोर इक्विवेलेंट न्यूट्रलाइज्ड। बात को रट्टे मत मारो भाई, more neutralised equivalent more heat of neutralisation. जितने ज़्यादा इक्विवेलेंट न्यूट्रलाइज होंगे तो 35 ज़्यादा इक्विवेलेंट न्यूट्रलाइज हो रहे हैं, उसके बाद 25, उसके बाद 10, उसके बाद 5। अगर आपको ये बात समझ में आई हो तो फिर अगला पेज पे चलूँगा मैं, ना समझ में आई हो तो डिस्कशन कर सकते हो।
इसमें हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन की वैल्यू याद करनी
दो, ये तो याद करनी है, 57.1 फिक्स है, 13.7 फिक्स है, ये याद ही करनी है आपको। ये जनरल में याद हो जाती है, हम मतलब स्पेशल एफर्ट हमने भी कभी नहीं किए, बस बोलते बोलते बोलते। और मुझे याद आ रहा कोई भी बच्चा इस पे पर्टिकुलर डिस्कशन करने नहीं आया कि सर इसको याद करना है। वो इतनी बार बोलते हैं ना मैक्सिमम वैल्यू है, इससे ऊपर कभी होती ही नहीं है। एक जगह होएगी लेकिन वो हीट ऑफ हाइड्रेशन जुड़ने की वजह से, वो भी मैं जिक्र करूँगा थोड़ी देर बाद। अभी फिलहाल हम न्यूट्रलाइजेशन पे रहते हैं, तो याद करनी ही करनी हो जाएँगी, बाय डिफॉल्ट याद हो जाएँगी। इस पे कोई ऑब्जेक्शन कर रहा है बच्चे? नहीं तो आगे बढ़ूं। चलो डेल्टा टी, एक फॉर्मूला देख लेना, Q is equal to physics वाला एम एस डेल्टा टी, ठीक है जी, Q is equal to M S delta T. मुझसे अब वो डिस्कस कर रहा है कि डेल्टा टी के बारे में जिक्र करो, वही सेम क्वेश्चन फिर उठा के ला रहा हूँ। वन एन, दो क्वेश्चन मिला दूँगा, वन एन, ठीक है, यहाँ मेरे पास NaOH है, HCl, और यहाँ मेरे पास NaOH है, okay, five millilitre, five millilitre, ten millilitre, twenty five millilitre, clear. एक काम करते हैं, five five ten ten fifteen fifteen, इतना तो पता चल गया पुराने क्वेश्चन से कि सबसे ज्यादा हीट इवोल्व कहाँ होएगी, फोर्थ में। इसको वन, इसको टू, इसको थ्री, इसको फोर लिख दिया, हमारा ये वाला ट्रिक काम कर जाएगा। जितना आपके पास इक्विवेलेंट्स होंगे उतनी हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन ज्यादा हो जाएगी। ये वाला ट्रिक काम कर गया। तो हमें पता है कि हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन की वैल्यू फोर्थ के केस में ज्यादा है, फिर थ्री है, फिर टू है, फिर वन है। अच्छा एक बात सुनो, मैंने आपको बताया यहाँ टेम्परेचर का चेंज पाँच डिग्री का था, तो कोई बताएगा कि इस टेन टेन में टेम्परेचर का चेंज कितना होएगा?
पाँच
और पंद्रह पंद्रह में,
पाँच
और इस पच्चीस पच्चीस में,
पाँच।
तो सभी में डेल्टा टी सेम ही होएगा। सभी बच्चों को ये बात हजम हो तो कोई इसका एक्सप्लेनेशन दे देगा। ये ईशान का आंसर बिल्कुल करेक्ट है।
कांस्टेंट है
Same
हाँ जी,
सेवन पॉइंट वन ही रहेगी।
एक बार फिर बोलना। इक्विवेलेंट, लेकिन हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन तो अलग अलग है।
सर क्यू की वैल्यू तो सेम ही रहेगी।
वही पूछ रहा हूं, क्यों क्यों क्यों, ये तो जबरदस्ती बनवा रही हो आप मुझे, क्यों क्यों क्यों,
Strong acid plus strong base.
उससे क्या फर्क पड़ा? अच्छा हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन तो अलग अलग है, पर इक्विवेलेंट तो है पुत्र, लेकिन हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन तो अलग अलग है, क्यों तो अलग अलग है। तुम्हारे सामने जवाब पड़ा है जपनीत, इसी पेज पे, इसी पेज पे जवाब पड़ा हुआ है। हाँ हाँ, ईशान को सुनो क्या कह रहा है। ईशान कह रहा है क्यू बाई एम तो कांस्टेंट रह रहा है ना। जपनीत, स्पेसिफिक हीट आंसर बोलना अच्छी बात है, आंसर बोलने के साथ में लॉजिक बोलना और भी अच्छी बात है। ईशान ने एक बात बड़ी प्यारी बोल दी है, क्यू बाय एम, क्यू कौन हुआ हीट, एम जिस रेशो में क्यू बढ़ रहा है उसी रेशो में एम बढ़ रहा है, क्यू बढ़ रहा है एम बढ़ रहा है, क्यू बढ़ रहा है एम बढ़ रहा है, क्यू बढ़ रहा है एम बढ़ रहा है, तो रेशो क्यू बाई एम का रेशो तो सेम पड़ा है ना बच्चे। ये रेशो कांस्टेंट है तो ये डेल्टा टी भी क्या पड़ा हुआ है कांस्टेंट। तो जपनीत
क्या है कंसंट्रेशन चेंज
मास है बच्चे, तुम्हारा फिजिक्स ही तो है, थर्मोकेमिस्ट्री, थर्मोफिजिक्स, THERMODYNAMICS PHYSICS वाली मास तो लिखते हैं फिजिक्स के अंदर, वो गोली मारो मैं फिजिक्स
तो सेम ही रहता है।
कैसे कैसे पांच पांच दस दस पंद्रह पंद्रह बीस पच्चीस पच्चीस नहीं यूज कर रहे आप, वॉल्यूम की जगह मास यूज कर लिया, पांच एम एल पांच एम एल से रिएक्ट किया। चलो मैं पीछे लेके चलूं तुम्हें कैलोरीमीट्री में, कैलोरीमीट्री में तुम क्या लिखा करती थी फॉर्मूला, एक तो जेड था, एक capital M by small M था, स्मॉल एम क्या था आपके पास, मास ही तो था।
मास।
एक ग्राम बर्न कर रहा है या पांच ग्राम पांच ग्राम बर्न कर रहे हैं या पांच एम एल पांच एम एल बर्न कर रहे हैं,
यस सर ठीक है समझ।
ठीक है ना। तो इसीलिए आंसर अच्छी बात है, लेकिन विद लॉजिक और भी मजा आएगा कि Q by M remains कौन। मैंने पता है आते हिंट लिख दिया था जपनीत, आते हिंट लिख दिया मैंने, मैंने कहा जी Q is equal to M S delta T, तो Q by M constant, S specific heat है जो फिक्स रहेगी, उसको तो आप छेड़खानी कर नहीं सकते, तो डेल्टा टी क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो अच्छे अच्छे क्वेश्चन निकल रहे हैं अगर आप देख रहे हो तो, और विद लॉजिक निकल रहे हैं। ये भी एक अच्छा क्वेश्चन था, क्लियर, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन था, क्लियर। वीक वीक का आपके पास फिक्स क्यों अच्छा क्वेश्चन था, पर इक्विवेलेंट पर मोल में फर्क क्यों है अगर एन फैक्टर एक से ज्यादा हो, ये भी अच्छा क्वेश्चन था।
किसी को मेरे से लड़ाई करनी है भाई? कर लो यार। चलो, सब शांत है, कोई लड़ाई खोर नहीं है। ये हम क्वेश्चन कर चुके हैं, अभी मैं थोड़ा सा एक छोटा सा पार्ट और बता दूँ। लो जी, अगला पार्ट पता है क्या है? In case of small cation और small anion, in case of small cation और स्मॉल एनायन, लाइक LiOH में स्मॉल केटायन है, HF के अंदर स्मॉल एनायन है, clear, delta H neutralization becomes greater than 57.1 kilojoules per equivalent. मैंने कहा जी ऐसा क्यों? तो हो सकता है कुछ बच्चों को पता हो, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोल रहा था ना आपसे, ऐसा क्यों हुआ? हाँ, हाइड्रेशन, हाँ जी, आ, क्या हुआ यहाँ पर, ध्यान करें, हाइड्रेशन एनर्जी चैप्टर का नाम था केमिकल बॉन्डिंग। एक और आएगा आपके पास एस ब्लॉक, वो रेडियस की क्या चलती है, इनवर्स चलती है। तो पता क्या हुआ, छोटा केटायन छोटा एनायन होने से, छोटा केटायन छोटा एनायन होने से जो आपके पास हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन था ना, उसमें हीट ऑफ हाइड्रेशन क्या हो गई, ऐड हो गई। हीट ऑफ हाइड्रेशन क्या हो गई, ऐड हो गई। अब हीट तो हीट है, आपने अकॉर्डिंग टू स्टेप उसका नाम रख दिया, हीट तो हीट है, हीट बाहर निकलनी है, तो न्यूट्रलाइजेशन के साथ में हाइड्रेशन ऐड हो गई और वो दोनों मिलकर ग्रेटर देन 57.1 किलोजूल पर इक्विवेलेंट हो गया, ग्रेटर देन। क्या आप इस लॉजिक को समझ पाए? ठीक है, तो यहाँ हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन से रिलेटेड सारी बातें खत्म हो गई। कम से कम इसके 15, पूरी आरपीएस डेडिकेटेड है हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन को, पूरी आरपीएस, क्लियर। और उसके बाद उधर पहुंचोगे असाइनमेंट में, बुकलेट में, तो सब में ढेरों क्वेश्चन मिल जाएँगे आपको। तो आज थोड़ा सा जाग लेना रात को 2-3 घंटे ज्यादा, जिससे कल हम अगर डाउट्स में मिलते हैं ना, तो उसमें आपके पास ज्यादा से ज्यादा देखा हुआ मटेरियल होना चाहिए। थोड़ा सा अपना एटीट्यूड और अपना आदतें बदलो ना कि काम मैक्सिमम देख कर आओ। होना नहीं होना मैटर नहीं कर रहा यार, हम बैठे तो हैं, लेकिन देखना जरूर एक बार कि यार इस पे मैंने ट्राई जरूर किया था, हुआ नहीं, अलग बात है, ट्राई जरूर करना। एक तो मैं करवाए जा रहा हूं, ठीक है, उधर देखो ना केमिकल बॉन्डिंग में 200 क्वेश्चन मैंने बोर्ड पे करा दिए दूसरे वाले बैच को, लेकिन उसमें खासियत पता है क्या है, वो फटाफट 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 बात को उठा लेते हैं, खट आंसर खट आंसर खट आंसर। तो आपको क्या करना, देख कर आना है, चाहे 2 घंटे रात को जाग जाओ, कल सो लेना दिन में 2 घंटे ना। लो जी, अगली बात शुरू हो रही है, ध्यान से सुनो, अब छोटी छोटी बातें शुरू हो गई हैं बच्चे। डेल्टा एच, मैं इसको ना इस फॉर्म में करवाऊंगा, delta H sublimation is equal to delta H fusion क्लियर ना? सबलाइम होने में क्या हुआ? सॉलिड डायरेक्ट किसमें कन्वर्ट हो गया? गैस में। ठीक है, अब फ्यूज होने में क्या होता है? सॉलिड चेंज टू लिक्विड और लिक्विड चेंज टू वेपर, उसको क्या बोलते हो? वेपराइजेशन। उसको क्या बोलते हो? वेपराइजेशन। तो मुझे कोई भी इसमें ज्यादा तामझाम करने की नीड है नहीं। सुनो, हीट ऑफ सब्लिमेशन का डेफिनेशन क्या हुआ? Heat change, enthalpy change during the sublimation, delta generally endo होता है। याद करो चैप्टर का नाम था chemical bonding. Clear? Endothermic process in which solid directly changes to the gas form. यहां क्या होएगा? ये भी एंडोथर्मिक ही होएगा। इक्विलिब्रियम याद करो, फ्यूज करना है किसी को, पिघलाना है किसी को, पिघला बिना हीट दिए कैसे पिघला दोगे यार? क्लियर? तो ये इसलिए मैंने बोला था अब तक के डिस्कशन लंबे चौड़े थे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अब एक एक लाइन में, दो दो लाइन में खत्म करो सारी कहानी। क्लियर? हीट ऑफ फ्यूजन मेरे पास क्या हो जाएगा? यहां लिक्विड फ्यूजन है ना, मेरी गलती, सॉलिड किसमें कन्वर्ट हो रहा है? लिक्विड में। और फिर वेपराइजेशन, ये अगेन डेल्टा एच कैसा है? पॉजिटिव है, तो ये किसमें कन्वर्ट हो रहा है? Liquid change to the gas. अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं, क्लियर, तो मेरे पास क्या आ जाएगा? सब्लिमेशन। तो आपको तीन डेफिनेशन मैंने एक ही साथ लिख दी है। किसी को इसको लंबा चौड़ा लिखवाना हो तो बोलो, मैं पहले वाले को बोलता हूं enthalpy change during the conversion of one mole of solid to the direct one mole gas. Clear? दूसरा heat of fusion, enthalpy change, heat needed, endothermic process when one mole of solid converted to the liquid. तीसरा heat of vaporization, enthalpy change, heat absorbed, endothermic process when one mole of liquid change to the gas. तो इन पे कोई दमदार क्वेश्चन नहीं है, बस लिखना आना चाहिए, इसको लिखना आना चाहिए बस। जैसे यहां सोडियम है, सॉलिड है, सोडियम है, गैस है, सोडियम है, सॉलिड है, सोडियम है, लिक्विड है, सोडियम मेरे पास लिक्विड है, सोडियम मेरे पास क्या है? गैस है। अब आप सोचो अगर इसकी इक्वेशन और इसकी इक्वेशन का सम कर दूं तो क्या बन जाएगा? यहीं से एक बात मेरे दिमाग में जो आ रही है, सुनो सुनो ध्यान से सुनना, बड़ी इंपॉर्टेंट बात दिमाग में आ रही है। उसको बोलते हो H E S L A W. यहीं से एक टर्म और निकल कर आ जाएगी, बोर्न हेबर साइकिल, यहीं से। तो मैं उसी पे फोकस कर रहा हूं, Haslow and Born Haber cycle, Born Haber cycle. सुन पा रहे हो मैं क्या बोले जा रहा हूं? चलो, Haslow and Born Haber cycle. सबसे पहले मैं हैस्लो की बात करूंगा। अगर इस पेज की नीड नहीं है तो मैं अगले पेज पे चलूं।
चलो सबसे पहले हेस लॉ की बात कर रहा हूं। Enthalpy change during the one step reaction is always is always equal to the sum of sum of energies or enthalpies sum of the energies or enthalpies of several steps if the same reaction, if the same reaction or change or procedure or process takes place. अगर same reaction, same change, same process हो रहा है सेवरल स्टेप्स में और एक ही स्टेप में, तो एंथैल्पी चेंज उसको ऐसे करवाता हूं क्योंकि मुझे कैसे याद आई थी ये बात सुनो। आयोडीन का सॉलिड आयोडीन के सीधे गैस में बदला, डेल्टा एच वन हमने लिख दिया पॉजिटिव है ही। आयोडीन का लिक्विड आयोडीन के या सॉलिड के लिक्विड में बदला, ये फ्यूजन है, ये भी पॉजिटिव है। आयोडीन का लिक्विड आयोडीन के गैस या वेपर में चेंज हुआ, ये डेल्टा एच थ्री पॉजिटिव है। अब ध्यान से सुनो, सारी बातें एक एक करके तुम्हारे दिमाग में एंटर कर जानी है। ये वन है, ये टू है, ये थ्री है। मैंने क्या कहा, enthalpy change during the one step reaction, solid to gas, solid to gas, solid to gas, जिसको तुम लोगों ने थोड़ी देर पहले क्या बोल रखा था, sublimation, solid to gas, solid to gas, clear. तो ये डेल्टा एच वन हुआ is always equal to the sum of energies और enthalpies of several steps if the same reaction, same change, same process takes place. तो अगर मैं डेल्टा एच टू को डेल्टा एच थ्री से ऐड कर दूं, डेल्टा एच वन को डेल्टा एच टू और एच थ्री से ऐड कर दूं, अगर मैं डेल्टा एच वन को डेल्टा एच टू एच थ्री से ऐड कर दूं, तो अगर आप मेरी बात को सुन समझ पाए तो ये लिक्विड लिक्विड कैंसिल हो जाएगा, इन दोनों को जोड़ोगे जब आप, तो आपके पास आयोडीन सॉलिड आयोडीन गैस बच गया। तो इसीलिए मैंने क्या कहा, इसी को तो हेस लॉ बोलते हैं। अगर एक प्रोसेस एक स्टेप में हो रहा हो और वही प्रोसेस अगर सेवरल स्टेप्स में हो रहा हो, एक प्रोसेस अगर एक स्टेप में हो रहा हो और वही प्रोसेस अगर सेवरल स्टेप्स में हो रहा हो, तो उस एक प्रोसेस का एंथैल्पी चेंज सेवरल प्रोसेस के एंथैल्पी चेंज का सम होएगा। हाँ भाई,
Yes sir.
इसी से रिलेटेड मैं आपको अब एक और बात बता देता हूं, आपको इमीडिएटली दिमाग में सेट हो जाएगी वो। क्यों करते हैं पेज बदल के बोलता हूं, क्योंकि वो ना काफी सारे स्टेप्स हैं उसके अंदर और कई सारी एंथैल्पीज एक साथ कवर हो जाएंगी। ये लो, ये लो, ध्यान से सुनना। यहां सोडियम है, ठीक है, ये मेरे पास सॉलिड है, यहां डेल्टा एच सब्लिमेशन है, ये सोडियम का गैस बन गया, ठीक होगी बात। यहां हाफ ऑफ द क्लोरीन है जो गैस फॉर्म में, ये स्टैंडर्ड स्टेट ऑफ एलिमेंट है, स्टैंडर्ड स्टेट ऑफ एलिमेंट है। एक ही स्टेप में आप में से मैक्सिमम बच्चे अब समझदार हैं, सुन चुके हैं बात को। इसको क्या बोलते हो, heat of formation of one mole of NaCl solid. मैं एक सिंपल इनविटेशन दे रहा हूं तुम लोगों को, इस रिएक्शन को देखकर बताओ ये क्या है। कहां चले गए? हाँ, सिंपल डेल्टा एच फॉर्मेशन लिखा तो पहले भी था, ये पूछ रहा सही है कि गलत है। लिखा तो पहले भी था, मैंने लिखा नहीं था calcium oxide plus CO2 calcium carbonate, लिखा तो वहां भी था हीट ऑफ फॉर्मेशन, फिर पूछा था सही है कि गलत है। ऐसे तो बुक में भी लिखा मिलेगा H two C L two two H C L, लेकिन तुम खुद ही बोलोगे गलत है। हाँ फिर वही तो कह रहा हूं, और क्या कह रहा हूं। <laughs> चलो अच्छी बात है, डेल्टा एच सब्लिमेशन हो गया। तो अब मैंने इसको डेल्टा एच आयोनाइजेशन, ठीक है जी, आयोनाइजेशन एनर्जी बच्चे, ठीक है, Na plus gas बन गया। चलो जी, इसका काम तमाम, एंडोथर्मिक एंडोथर्मिक। अब धीरे धीरे आपको ना चीजें याद आ जाएंगी। ये डेल्टा एच बॉन्ड डिसोसिएशन है, ये एंडोथर्मिक है, बात का मैटर है, लेकिन इस पूरी एनर्जी जितनी इसको तोड़ने में चाहिए ना, उसकी हाफ चाहिए होगी, लेकिन क्या बन जाएगा, क्लोरीन का एटम। तो कितनी सारी टर्म्स इसमें आ रही हैं जो मैंने पढ़ाई नहीं आपको, फिर भी आ रही हैं। सब्लिमेशन पढ़ा दिया, बॉन्ड डिसोसिएशन पढ़ाया नहीं, आ गया, इसको हीट ऑफ एटोमिजेशन भी बोल सकते हो।
इसको हीट, मैं कह रहा हूँ टर्म सुनो बजाय इसके कि बुक ने क्या लिखा है। Delta H atomization, energy needed to form the atoms from the molecule, ये क्या बन गए? एटम्स बन गए, एक एटम बन गया। अब जो बात मैं आपसे कह रहा हूँ, इसने इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करवाया, वही इलेक्ट्रॉन इसने खाना है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं जी? आप सारे समझदार बच्चे हो, delta H E G, electron gain enthalpy, delta H E G, electron gain enthalpy क्या बन जाएगा जी? सी एल माइनस गैस। ठीक है जी, तो एक एनर्जी ये हुई, दूसरी एनर्जी ये हुई, तीसरी ये वाली हुई, चौथी एनर्जी ये हुई। अब इन दोनों को मिलाकर सीधे इसके फाइनल डेस्टिनेशन पे पहुंचवा दो। याद है Na plus gas, Cl minus gas, when react to each other, electrostatic force of attraction, they will form NaCl solid. इस पूरे प्रोसेस में जो एनर्जी इवॉल्व होती है, नाम क्या है उसका? लैटिस एनर्जी, अगर भूले नहीं हो तो। तो पाँच स्टेप हुए, डेल्टा एच फॉर्मेशन एक स्टेप, डेल्टा एच फॉर्मेशन एक step, delta H sublimation several steps का पहला पार्ट, सेवरल स्टेप्स का आयोनाइजेशन दूसरा पार्ट, बॉन्ड डिसोसिएशन तीसरा पार्ट, इलेक्ट्रॉन गेन चौथा पार्ट, लैटिस पांचवा पार्ट। इन सबका सम इसके बराबर है। ये कुछ नजर आया आपको क्या लिखा हुआ है?
Yes sir.
इस बहाने कई सारी बातें इसमें हो गई हैं। लैटिस एनर्जी का डेफिनेशन, बॉन्ड डिसोसिएशन का डेफिनेशन, इसी का नाम हीट ऑफ एटोमिजेशन का डेफिनेशन, इलेक्ट्रॉन गेन पता है तुम्हें, ये तुम्हारे पास आयोनाइजेशन है ये पता है तुम्हें, सब्लिमेशन अभी थोड़ी देर पहले बताया था। तो एक तीर से कई सारे निशाने हो गए। क्या? हीट ऑफ एटोमिजेशन बता दिया, लैटिस बता दिया, बोर्न हेबर साइकिल बता दिया, इसके अलावा हेस लॉ बता दिया। हेस लॉ का सिंपल मतलब पता है क्या निकला? One reaction proceeds in one step and the same reaction proceeds in the several steps, then enthalpy change of one step should be equal to the sum of the enthalpies of several steps. अगर कोई रिएक्शन एक स्टेप में हो रही हो, उसका एंथैल्पी चेंज अपने पास संभाल के रख लो, और वही रिएक्शन, वही रिएक्शन, वही रिएक्शन, सेम रिएक्शन, वही रिएक्शन ये वाली सेवरल स्टेप्स में हो रही हो, सेवरल स्टेप्स में, तो उन सबका सम कर दो तो एंथैल्पी आ जाएगी आपके पास।
ये लो जी और ये लो जी। इससे रिलेटेड बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है मेरे पास। अब ये तो हमने कर ही लिया था, क्लियर। अब तुम 16 नंबर, 17, एक 22 नंबर पे है शायद वो क्वेश्चन ना, नहीं ये रहा 21, 21, इसका स्क्रीनशॉट लेके रखना। Calculate the lattice energy of NaCl crystal from the following data by use of Born Haber cycle. Sublimation दे रखा है, डिसोसिएशन दे रखा है, आयोनाइजेशन दे रखा है, क्लियर, इलेक्ट्रॉन गेन दे रखा है, हीट ऑफ फॉर्मेशन दे रखा है। तो क्या इस डेटा को पढ़ के आपको लग रहा है कि आप इस क्वेश्चन को सोल्व कर पाओगे? ऑनेस्टली बताना, ईमानदारी से बताना। तुम्हें करना क्या है, इस सारी की सारी वैल्यूज को, इन सारी की सारी वैल्यूज को इनमें यूज कर लेना है बस, और निकालना क्या है, लैटिस। ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, ये दिया, ये दिया हुआ है। बस ध्यान रखना, वो जो उसने उस क्वेश्चन के अंदर ना, उस क्वेश्चन के अंदर जो डिसोसिएशन एंथैल्पी दी वो पर मोल दी है, इसको तुम्हें हाफ करके लिखना पड़ेगा। क्लोरीन का तो एक ही एटम चाहिए ना पुत्र,
Yes sir. Yes sir.
225.9 का हाफ करके लिखना पड़ेगा बस। बाकी इनके साथ साइन खुद ही यूज कर रखे हैं उसने, माइनस का, माइनस का, ये सारे साइन खुद ही यूज कर रखे हैं। क्यों जी? तो इसके अंदर आपको हेस लॉ समझ में आया, बोर्न हेबर साइकिल समझ में आया, सब्लिमेशन क्या है, हीट ऑफ फ्यूजन क्या है, क्लियर, और हीट ऑफ वेपराइजेशन। हाँ जी बोलो बोलो।
Sir वो साइन हमेशा वही देगा या हम उसे?
साइन देगा बच्चे, जैसे एक्सो है, हीट ऑफ हाइड्रेशन है, हाँ इनके तो बाय डिफॉल्ट आपको यूज कर लेने, और नहीं तो खुद देगा, नहीं तो बच्चा पंगे में पड़ जाएगा ना, वो खुद देगा। कुछ ऐसी एनर्जी है जो बाय डिफॉल्ट ही पता होती है, कंबशन की हो गई, ये सब पता ही होती है। मैंने देखा टाइम 10:58 हो गया बच्चे, 11 बजे मेरी क्लास स्टार्ट होनी है, 1.5 मिनट बचा हुआ है, ठीक है। तो मैं यहाँ से आपसे, अ, बाहर जा रहा हूँ अभी मीटिंग से, और फिर मिलते हैं हम लोग, अ, वो 1:30 दो बजे वाली क्लास के अंदर, ठीक है।